हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? फ्रेंड्स, टाइटल देख के आप समझ गए आज मैंने क्या बनाया है। तो लीजिए, पेश है आपके लिए ये गर्मा गर्म broccoli soup. विंटर स्टार्ट है और ब्रोकली काफ़ी फ्रेश आ रही है और ये सूप जो है हमें हेल्दी भी रखता है और गरम गरम पीने से हमारे को थोड़ा अंदर गर्मी भी मिलती है और ये डाइजेस्ट भी बड़ी जल्दी हो जाता है। तो इसीलिए सब लोग ज़्यादा लाइक करते हैं इन दिनों में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये रेसिपी। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ले लिए कुछ इंग्रेडिएंट, ये पहले आपको मैं दिखा देती हूँ जो हमने ब्रोकली सूप के लिए यूज़ किया है। तो ये है मेरे पास लहसुन, दो कलियाँ इनको मैंने कट कर लिया और ये है अनियन रफली चॉप किया हुआ, एक पोटैटो और ये ब्रोकली। ये छोटे छोटे पीसेस में काट लिया, इसको अच्छे से वॉश कर चुकी हूँ मैं पहले। और ये है एक बे लीफ। यहाँ पर हमने गैस ऑन कर लेनी है और गैस ऑन करते ही हम रख देंगे इस पे पैन। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा फ्रेश बटर। ये भी मैंने घर पे निकाला हुआ है और इसकी वीडियो भी अपलोड है कि बटर कैसे निकालें। इसमें डाल देंगे हम बे लीफ, तेज पत्ता जिसे हम बोलते हैं, कटा हुआ लहसुन और ये रफली चॉप किया हुआ प्याज। इसको बस हमने हल्का सा सोते ही करना है, बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना। बस ये देखिए आपकी, बस हिला देंगे इसको, बस इसको सॉफ्ट करना है हमने। ये नज़दीक से दिखा देती हूँ कि जैसे ही थोड़ा सा कुक होना शुरू हुआ है, साथ ही हम डाल देंगे इसमें कटी हुई ब्रोकली। ब्रोकली बहुत फ्रेश है और कलर देखिए आप इसका कितना प्यारा लग रहा है, कितना ब्राइट है, जैसे कलर कराओ इसको, बहुत अच्छी है ब्रोकली। और अब हम इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज का ये कटा हुआ पोटैटो। इसको अच्छे से मैंने छील कर वॉश कर लिया था और साथ ही डाल दिया मैंने आधा चम्मच नमक, एक कप पानी। वाटर का यूज़ हम आगे और करेंगे, लेकिन फ़िलहाल के लिए इतना काफ़ी है। और इसको हम ढककर 10 मिनट के लिए पका लेंगे, बीच में चेक भी कर लेंगे हम इसको। तो यहाँ पर मैं चेक कर लेती हूँ थोड़ा सा कि कितना कुक हुआ ये। रफली पाँच मिनट हुए थे मेरे को इसको रखे हुए, तो अच्छे से इसमें बॉयल आ रहा है, ये देखिए नज़दीक से। तो ये कुक होना शुरू हो गया है। यहाँ पे मैं बता देती हूँ कि पोटैटो मैंने इसलिए डाला ताकि हम Cornflour ना डालें, ये बाइंडिंग का काम भी करेगा और यहाँ पर इससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो इसलिए आज मैं Cornflour का इस्तेमाल नहीं करने वाली हूँ, इसी से बाइंडिंग देंगे और टेस्ट भी इससे डबल हो जाएगा। तो ये देखिए दस मिनट हो चुके हैं, सारी सब्जियाँ जो है ये पक चुकी है। अब हम इसको निकाल लेंगे एक मिक्सी जार में।
तो यहाँ मैंने मिक्सी जार ले लिया है और ये सारा कुछ हम इसमें पलट देंगे। तो यहाँ पर बे लीफ हम निकाल देंगे, अलग साइड कर दिया मैंने इसे, ताकि हमें बाद में इसको छानना भी ना पड़े। तो ये सारा जो कुछ भी है अच्छे से पूरा इसी में पेस्ट हो जाएगा और हमारे पास कुछ भी छान कर अलग से निकालने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी सॉफ्ट चीज़ें हैं, आराम से पिस जाती हैं। तो यहाँ पर मैंने बना लिया इसका एक फाइन पेस्ट, ये देख सकते हैं आप, अच्छी प्यूरी बनी है इसकी, ये देख सकते हैं आप। गैस ऑन करके मैंने कढ़ाई रख दी, इसमें डाला थोड़ा सा बटर। बटर कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और यहाँ मैं डाल रही हूँ इसमें काली मिर्च पाउडर। ये भी मैंने घर पे पीसी है, इसकी भी मेरी एक वीडियो अपलोड है। और यहाँ डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा सिनेमन पाउडर, इसको भी मैंने घर पे ही पीसा हुआ है। बस चुटकी भर डालना है, ये देखिए इसमें से भी मैंने बचा लिया। ये सिर्फ़ ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं। मेरे को अच्छा लगता है इसका टेस्ट, थोड़ी खुशबू अच्छी आती है, इसलिए मैंने इसको डाल दिया। काली मिर्च को हमने ज़्यादा पकाना नहीं कि जले नहीं, साथ ही हम इसमें डाल देंगे पूरी। जितनी भी हमने प्यूरी बनाई थी सारी इसमें डाल देंगे। अच्छे से मिला लेंगे इसको। गैस को हाई नहीं करना, लो टू मीडियम रखेंगे। एक कप पानी और डाल दिया मैंने मिक्सी जार में जो लगा हुआ था सारा, उसी में मैंने डाल के पहले उसमें हिला लिया और इसको इसमें डाल दिया, ताकि जो लगा हुआ था काफ़ी ज़्यादा वो भी आ जाए। यहाँ पर मैंने टेस्ट करा तो नमक काफ़ी कम था, इसलिए आधा चम्मच मैंने और डाल दिया। अब इसको हम ढककर दो मिनट के लिए पकाएँगे। दो मिनट हो चुके हैं और इसमें अच्छे से उबाल आ गया है। ये देखिए नज़दीक से मैं दिखा रही हूँ आपको, ये काफ़ी अच्छे से पका है। तो इसकी कंसिस्टेंसी भी मैं इतनी रखूँगी, बिल्कुल परफेक्ट है, ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, ये देख लिया मैंने, और ना ही बहुत ज़्यादा पतली है। अब अपने हिसाब से इसको गाढ़ा या पतला कर सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट है, तो ऑलमोस्ट डन है। तो चलिए अब हम कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। यहाँ मैंने दो बाउल ले लिए हैं, एक बड़े बाउल में नहीं रख रही हूँ मैं, डायरेक्ट सर्विंग बाउल में ही मैं इसको डाल रही हूँ। तो ये हम इसमें कर लेंगे ट्रांसफ़र। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और गार्निश आप अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास गाजर पड़ी थी, मैंने उसको बारीक वाले कद्दूकस से कद्दूकस कर लिया उसको और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ताकि जब हम इसको पिए तो थोड़ा थोड़ा क्रंच सा आए तो चबाने में अच्छा लगता है। और यहाँ पे थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ पनीर है मेरे पास, तो वो भी मैंने इसमें डाल दिया। हल्की सी मलाई से मैं फ्रेश मलाई को ही मैंने फेंट लिया था और उसी से मैंने इसको गार्निश कर लिया है। ये सारी चीज़ें अपने हिसाब से आप कर सकते हैं, चाहे तो डालें या ना डालें, लेकिन सूप का टेस्ट सेम ही रहने वाला है। ये सिर्फ़ अपने मनपसंद चीज़ें हैं कि आप कैसे गार्निश करते हैं। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर दीजिएगा।
मिलती हूँ मैं आपसे न्यू रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, God bless you all. Thanks for watching this video.